Hello everyone, welcome to our channel. Guys यहाँ पर आज हम बात करने वाले हैं पीएसयू के एक रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के बारे में। कौन सा रिक्रूटमेंट है, किस तरीके की एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रखी गई है, सभी चीजों पे आपसे बात की जाएगी। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस नोटिफिकेशन का। Hindustan Copper Limited, ध्यान रखेंगे Hindustan Copper Limited का रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन है। Notification for appointment as a graduate engineer trainee through the GATE score, ध्यान रखेंगे। online application start होगा इसका 10 अक्टूबर से, लास्ट डेट रखा गया है 31 October. Mining, survey, geology, concentrator, electrical, civil, mechanical, instrumentation system, total number जो पोस्ट है आपका 84 रखा गया है। यहाँ पे कैटेगरी वाइज डिवीजन दिया गया है पोस्ट का, क्लियर रहेगा। नेक्स्ट आता है आपका फिजिकली डिसेबल का बेंचमार्क क्या रहेगा उसके बारे में बताया गया है। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर नेक्स्ट आता है आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, तो ध्यान रखेंगे should have the qualify GATE exam, GATE exam 2022 का आपका वैलिड गेट स्कोर कार्ड रहना चाहिए और 2021 का आपका वैलिड गेट स्कोर कार्ड रहना चाहिए, यानी 2022 और 21 दोनों वैलिड है यहाँ पर, क्लियर रहेगा। नेक्स्ट आता है क्वालिफिकेशन। क्वालिफिकेशन जो है मिनिमम 60% मार्क्स होना चाहिए ओबीसी, ईडब्ल्यूएस एंड जनरल के लिए, और एससी एसटी के लिए यहाँ पे 55%, क्लियर रहेगा। चलिए नेक्स्ट आता है आपका क्वालिफिकेशन कैसा होना चाहिए। माइनिंग के लिए full time bachelor degree mining, survey के लिए full time bachelor degree mining या सिविल इंजीनियरिंग या एमटेक, जियोलॉजी के लिए पोस्ट ग्रेजुएशन जियोलॉजी में, इसके अलावा concentrator full time full time bachelor degree in ore dressing engineering technology, mineral metallurgy, material science या केमिकल। इलेक्ट्रिकल के लिए फुल टाइम बीई बीटेक होना चाहिए आपका इलेक्ट्रिकल में। सिविल के लिए full time civil engineering, mechanical के लिए मैकेनिकल इंस्ट्रूमेंटेशन के लिए आपका टेलीकम्युनिकेशन और इंस्ट्रूमेंटेशन दोनों वैलिड है। सिस्टम के लिए यहाँ पे इंजीनियरिंग होना चाहिए और साथ ही साथ एमबीए अगर सिस्टम या आईटी में किसी ने किया है या एमसीए कर रखा है तो भी यहाँ पे Eligible है, क्लियर रहेगा। फाइनल ईयर का कोई भी ऐसा स्टूडेंट जिनका रिजल्ट अवेटेड है वो भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट के बारे में बात करूं तो ध्यान रखेंगे अपर एज लिमिट जनरल के कंडीशन में फोर्टी ट्वेंटी एट ईयर्स रखा गया है। इसके अलावा रिलैक्सेशन प्रोवाइड किया जाएगा SC ST, OBC, PWD, ex serviceman. Selection procedure next आता है आपका। सिलेक्शन प्रोसीजर में ध्यान रखेंगे गेट स्कोर कार्ड का फोर्टी जो वेटेज रहेगा वो सेवेंटी परसेंट रहेगा, पर्सनल इंटरव्यू आपका थर्टी परसेंट, तो गेट स्कोर कार्ड सेवेंटी प्लस थर्टी का आपका पर्सनल इंटरव्यू के बेसिस पे सिलेक्शन होगा, क्लियर रहेगा। चलिए हर एक पोस्ट के पीछे पांच कैंडिडेट को सेलेक्ट किया जाएगा, उसके आधार पे फाइनल मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी। नेक्स्ट आता है यहाँ पर आप अप्लाई कैसे करेंगे, तो ध्यान रखिएगा अपलोड करना है गेट का आपको स्कोर कार्ड HCL के वेबसाइट पर जब आप अप्लाई करेंगे तभी, क्लियर रहेगा। नेक्स्ट आता है यहाँ पर कि आपका ब्रेकिंग प्रिंसिपल किस आधार पर रहेगा, तो ध्यान रखेंगे गेट स्कोर जो है हायर रैंक एक टाई जो ब्रेकन के कंडीशन में गेट स्कोर को सबसे पहले देखा जाएगा। मान लीजिए कि आपका किसी के दो मार्क्स का अगर सेम आ रहे हैं तो गेट स्कोर के वैलिडिटी के आधार पर आगे बढ़ाया जाएगा। कंपनसेशन पैकेज ध्यान रखेंगे, सबसे पहले यहाँ पे सैलरी की बात करूं तो चालीस हजार से लेकर के एक लाख चालीस हजार तक का पे स्केल रहेगा, ध्यान रखेंगे। इसके अलावा अलाउंसेस अलग से प्रोवाइड किए जाएंगे।
इनिशियली इनिशियली आपकी पोस्टिंग कहीं पर भी दी जा सकती है HCL के किसी भी इसमें। उसके अलावा during training during training period आपको HRA मिलेगा, बैचलर एकोमोडेशन मिलेगा, पर्क्स और अलाउंसेस, CPF मिलेगा, ग्रेटिट्यूटी, ये सारी चीजें मिलेंगी, मेडिकल फैसिलिटी दिया जाएगा कंपनी रूल्स के अकॉर्डिंग। क्लियर रहेगा। ट्रेनिंग आपका रहेगा वन ईयर का कॉर्पोरेट ऑफिस में, ध्यान रखेंगे टू वीक्स, और माइनिंग विजिट में आपका अदर देन यहाँ पे डिवीजन दिया गया है कि किस तरीके से आपका ट्रेनिंग रहेगा। नेक्स्ट आता है इंटरव्यू शेड्यूल और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, ये सारी चीजें आपको एसएमएस, कॉल या ईमेल के माध्यम से सूचित किया जाएगा। डेट ऑफ बर्थ प्रूफ के लिए टेंथ चाहिए आपको या फिर SSC सर्टिफिकेट। क्लियर रहेगा। कास्ट कैटेगरी जिनका अप्लीकेबल है वो कास्ट कैटेगरी लगाएंगे। बेसिक मेडिकल फिटनेस होना जरूरी है। एप्लीकेशन फी ध्यान रखेंगे, जितने भी ओबीसी जनरल कैंडिडेट्स होंगे इन सभी को, ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट होंगे सभी को 500 और SC ST PWD ex serviceman को कोई फी नहीं देना है। क्लियर। चलिए, अमेंडमेंट और मॉडिफिकेशन अगर कुछ भी है आपके एप्लीकेशन में, कोई त्रुटि हो जाती है तो उसके लिए आपका पोर्टल ओपन रहेगा, www.hindustancopper.com पे आप जाकर के देख सकते हैं। अप्लाई करने का प्रोसीजर बताया गया है, www.hindustancopper.com पे आप जाकर के रजिस्टर करेंगे। रजिस्ट्रेशन के बाद आप गेट स्कोर कार्ड डालेंगे, अपलोड करेंगे, देन आफ्टर आप फर्दर प्रोसीड करेंगे। क्लियर है। तो ये आपको जनरल कंडीशंस यहाँ पे आपको बता दिए गए हैं, कौन कौन सी सर्टिफिकेशन लगेगी, ये सारी चीजें मैंने आपको बता दी है। तो गाइस ध्यान रखिएगा, HCL में अगर आप चाहते हैं, एक PSU में अगर आप ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग के रूप में काम करना चाहते हैं तो ये आपके लिए बेस्ट साबित हो सकता है, बेस्ट जॉब साबित हो सकता है और आप यहां पर अच्छी चीजें कर सकते हैं, अपने ड्रीम्स को कंप्लीट कर सकते हैं। तो चलिए, ये था आपका Hindustan Copper Limited का रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन का अपडेट। बहुत जल्द मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट और नए अपडेट में, बने रहिए चैनल पे, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। Thank you so much.